अब हम कर रहे हैं fundamental operations on complex numbers. तो हम कर रहे हैं अब fundamental, fundamental operations on complex numbers. ये फंडामेंटल ऑपरेशंस क्या है कॉम्प्लेक्स नंबर्स के ऊपर? पहला है एडिशन का, पहला है एडिशन का। तो एडिशन क्या होता है? लेट दो कॉम्प्लेक्स नंबर हैं, z1 एक तो ये है a one plus I B one, और दूसरा है z2, क्या है a two plus I B two. ये दो कॉम्प्लेक्स नंबर है। तो इनका सम कैसे डिफाइंड होगा? सम डिफाइंड होगा रियल पार्ट में रियल पार्ट जुड़ेगा, इमेजिनरी पार्ट में इमेजिनरी पार्ट जुड़ेगा, ऐसे डिफाइंड होगा सम। ठीक है, तो यहाँ से एक बात क्लियर है, क्लियर कट है, real part of z one plus z two किसके इक्वल होगा? Real part of z one plus real part of z two. Similarly जो इमेजिनरी पार्ट है किसका, z one plus z two का, वो बराबर होगा imaginary part of z one plus imaginary part of z two. तो एडिशन ऐसे डिफाइंड होता है। अब प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन क्या होती हैं? प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन क्या क्या है? पहली है कॉम्यूटेटिविटी, मतलब कॉम्यूटेटिव। कॉम्यूटेटिव का मतलब क्या है? आप है z1 में z2 जोड़ो या z2 में z1 जोड़ो, सेम आएगा। कोई भी दो कॉम्प्लेक्स नंबर उठा लो आप, आप z1 में z2 जोड़ो या z2 में z1, आंसर क्या आएगा? सेम आएगा। दूसरा एसोसिएटिव। एसोसिएटिव का मतलब है तीन कॉम्प्लेक्स नंबर है, z1, z2, z3, जोड़े जा रहे हैं तीन कॉम्प्लेक्स नंबर, या तो आप पहले दो पे ब्रैकेट लगाओ, तीसरा उसमें फिर ऐड करो, या पहले आखिरी दो पे ब्रैकेट लगाओ, पहला ऐड करो, आंसर सेम आएगा। For all z one, z two, z three belongs to C. Next है existence of additive identity. Existence of additive identity क्या है? फॉर ऑल जेड को सभी कॉम्प्लेक्स नंबर के लिए there exist एक zero number, zero plus zero i, किसमें? कॉम्प्लेक्स नंबर में, सच that कि उस कॉम्प्लेक्स नंबर में वो जीरो ऐड करेंगे वही कॉम्प्लेक्स नंबर आएगा। इसको बोलते हैं एडिटिव आइडेंटिटी, जो जीरो को है। फिर है existence of additive inverse. Existence of additive inverse, ये सभी कॉम्प्लेक्स नंबर के लिए ये रिजल्ट भी। There exist minus Z किसमें? कॉम्प्लेक्स नंबर्स में, सच that कि किसी कॉम्प्लेक्स नंबर में उसका इनवर्स ऐड करो, किसी कॉम्प्लेक्स नंबर में उसका इनवर्स ऐड करो, एडिटिव आइडेंटिटी आएगा। ठीक है, for all z belongs to C. तो ये प्रॉपर्टी थी हमारी एडिशन की। और माइनस जेड क्या कहलाता है? Called additive inverse of Z. ये जेड का एडिटिव इनवर्स कहलाता है। और जीरो क्या कहलाती है? Called additive identity of Z. Zero कहलाती है एडिटिव आइडेंटिटी ऑफ जेड। ठीक है, अब है सब्ट्रैक्शन। दो कॉम्प्लेक्स नंबर की सब्ट्रैक्शन कैसे डिफाइंड है? सब्ट्रैक्शन ऐसे डिफाइंड है Z one plus minus Z two, ऐसे डिफाइंड है। ठीक है, तो ये आएगी after solving a one minus a two plus I time b one minus b two, तो ये आ जाएगी हमारी सब्ट्रैक्शन। अब है मल्टीप्लिकेशन।
मल्टीप्लिकेशन क्या होती है? दो कॉम्प्लेक्स नंबर हैं, एक तो A one plus I B one है, दूसरा है A two plus I B two है। ये मल्टीप्लाई कैसे होंगे? मल्टीप्लाई करने का रूल है ए वन को ए टू से करो, फिर इन दोनों को करो, minus B one B two आएगा, आई बाहर ले लो, A one B two cross हो जाएंगे, plus A to B one, ऐसे हो जाएंगे। ठीक है, तो ऐसे डिफाइंड है। अब एग्जांपल लेता हूँ, जैसे Z one three plus two I है, Z two two minus three I है, तो जेड वन जेड टू करनी है मैंने, एक तो आ जाएगा छः, ठीक है, माइनस कितना आ जाएगा दो गुणा माइनस तीन प्लस आई, इसकी दो की दो से चार, तीन की माइनस तीन से माइनस नौ, क्या आएगा छः छः बारह माइनस पाँच आई, तो ऐसे मल्टीप्लिकेशन आ जाएगा। अब प्रॉपर्टीज है मल्टीप्लिकेशन की, प्रॉपर्टीज ऑफ मल्टीप्लिकेशन वही है सारी जो एडिशन में थी। पहली है कॉम्यूटेटिव। कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या कहती है, Z1 को Z2 से मल्टीप्लाई करो या Z2 को Z1 से करो, सेम आंसर आएगा, कोई भी दो कॉम्प्लेक्स नंबर उठाओ। दूसरी है एसोसिएटिव। एसोसिएटिव का मतलब क्या होता है, कोई तीन कॉम्प्लेक्स नंबर मल्टीप्लाई करने होते हैं, कोई तीन, एनी थ्री, पहले दो पे ब्रैकेट, लास्ट दो पे ब्रैकेट, इक्वल आता है for all Z one Z two Z three belongs to C. तीसरी existence of multiplicative identity, existence of multiplicative identity.
फॉर ऑल सभी कॉम्प्लेक्स नंबर के लिए देयर एग्जिस्ट वन, वन को क्या लिखते हो, one plus zero I, such that कि z की वन से मल्टीप्लाई करें या वन की z से करें, वही कॉम्प्लेक्स नंबर आता है z, for all z belongs to C। जो ये क्वांटिटी कहती है, इस क्वांटिटी को बोला जाता है मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। एक है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, चौथी प्रॉपर्टी है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, इसको बोलते हैं हम एम आई। तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है, फॉर ऑल z जो कि नॉन जीरो है, देयर एग्जिस्ट z inverse किसमें, सी में, सच that जो z की मल्टीप्लाई है z इनवर्स के साथ वन है और z इनवर्स की z के साथ, तो z इनवर्स होता है वन बाय z। इसको पढ़ते हैं multiplicative inverse of z। Z क्या होना चाहिए, नॉन जीरो। ये एग्जिस्टेंस की मेन कंडीशन है। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूँ, एग्जांपल पहले ये मान लो z a plus I B है, तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कितना होगा, one by A plus I B, rationalise करो, a minus I B, a minus I B, क्या हो जाएगा, a upon A square plus B square minus B upon A square plus B square I, ये हो जाएगा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। ठीक है, अब जैसे एग्जांपल लो आप, find multiplicative inverse of three minus two I, तो आंसर क्या आएगा, three upon three square four square, नौ और चार तेरह, बीच में माइनस आएगा, बी की वैल्यू कितनी है, माइनस है, प्लस हो जाएगी, टू अपॉन तेरह आई। तो ऐसे निकाल सकते हो, या आप रैशनलाइज करो, लंबे तरीके से करो, या फॉर्मूला लगा दो सीधा, वो आप पे डिपेंड है। ठीक है, नेक्स्ट है पांचवी property, multiplication of complex numbers is distributive over addition. क्या मतलब है? Z1 को मल्टीप्लाई करना है दो नंबर के एडिशन पे। कैसे खुलेगा ये? Z1 Z2 plus Z1 Z3, फिर Z2 plus Z3, पीछे Z1 ले लो, कोई दिक्कत नहीं, ये भी खुल जाएगा Z2 Z1 और Z3 Z1 ऐसे। लास्ट प्रॉपर्टी है इसकी डिवीजन की। डिवीजन की दो कॉम्प्लेक्स नंबर का डिवीजन कैसे डिफाइंड है? ऐसे डिफाइंड है Z1 by Z2, where Z2 क्या है? नॉन जीरो है। ठीक है, इसको कैसे पढ़ते हैं? That is Z1 Z2 inverse, ऐसे पढ़ते हैं। ठीक है, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं Z1 1 by Z2। तो ये डिवीजन डिफाइंड है। तो ये कॉम्प्लेक्स नंबर्स की कुछ प्रॉपर्टीज हैं। तो हम इसके बाद है प्रॉपर्टीज कंटिन्यू करेंगे, आप इनको ध्यान से नोट कर लें, लिखें, फिर हम आगे चलेंगे।